Hello and welcome to fun learning. आज हम इस वीडियो में kho kho की हिस्ट्री के बारे में, उसकी मेजरमेंट और रूल के बारे में इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। उससे पहले आप मुझसे सोशल मीडिया पर इन आईडीज के द्वारा जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पर आपको मेरी सारी वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी। तो, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे kho kho की हिस्ट्री के बारे में। kho kho खेल की शुरुआत कहाँ से हुई? kho kho खेल की शुरुआत महाराष्ट्र पुणे से मानी जाती है। तो इस खेल के जो जन्मदाता है वो भारत को माना जाता है। इस खेल का वर्णन धर्मशास्त्र में भी किया गया है और इसमें लिखा गया है कि जो कृष्ण थे वो अपने मित्रों के साथ इस तरह का खेल खेलते थे। kho kho के अंदर जो खो शब्द है वो देखिए कहाँ से लिया गया है, वो लिया गया है संस्कृत के शिव शब्द से, जिसका अर्थ होता है खड़े हो जाओ। और बड़ौदा के हनुमान व्यायाम प्रचारक मंडल ने इस खेल का आधुनिक स्वरूप दिया है, ठीक। और इस खेल के सामान्य नियमों की स्थापना अखिल महाराष्ट्र शारीरिक शिक्षा मंडल और पूना के जिमखाना क्लब ने 1914 में की थी। भारत की प्रथम प्रतियोगिता पुरुष वर्ग में 1960 में विजयवाड़ा में हुई थी, ठीक है। और महिलाओं की पहली प्रतियोगिता 1961 में कोल्हापुर में हुई थी, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए kho kho federation of India की स्थापना 1955 में हुई, जिसका हेडक्वार्टर या मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली के अंदर है। फिर उसके बाद है Asian kho kho federation A K K F, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतासी में कलकत्ता में हुई थी और पहली एशियन kho kho चैंपियनशिप उन्नीस सौ छियानवे में कलकत्ता में करवाई गई थी, जिसमें पांच देशों ने भाग लिया था, ठीक है, जिसमें भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका और नेपाल था। kho kho में पहले अर्जुन पुरस्कार जीतने वाले कौन थे? वो थे सुधीर भास्कर राव परब। 1970 में उनको पहला अर्जुन अवार्ड मिला kho kho में। और ठीक है, kho kho में पहला द्रोणाचार्य अवार्ड किसको मिला है? वो थे गोपाल पुरुषोत्तम फड़के, 2000 में इनको मिला द्रोणाचार्य अवार्ड, ठीक है, पहला द्रोणाचार्य अवार्ड। जैसा कि मैंने पहले भी अपनी कई वीडियो में बताया, जो द्रोणाचार्य अवार्ड है वो मिलता है जो सर्वश्रेष्ठ कोच होते हैं, ठीक है, उनको ये दिया जाता है। और जो अर्जुन अवार्ड दिया जाता है यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को। तो ठीक है, ये हमने कुछ पॉइंट थे वो देख लिए kho kho की हिस्ट्री के बारे में। अब हम उसकी मेजरमेंट को यहाँ करने वाले हैं। अब सबसे पहले देखिए उसका जो ग्राउंड है उसकी लेंथ कितनी होती है, ठीक है, उसकी लेंथ होती है सत्ताईस मीटर और उसकी विड्थ होती है यहाँ पर सोलह मीटर, यानी सत्ताईस बाई सोलह का इसका कोर्ट होता है। अब फिर कोर्ट के अंदर देखिए एंड लाइन से 1.5 मीटर के डिस्टेंस पर लगती है हमारी पोल, ठीक है, ये हमारा फ्री जोन एरिया हो गया और यहाँ पर ये पोल लाइन हो गई। और उसके बाद इसके अंदर देखिए क्रॉस लेन होती है, इनको बोलते हैं क्रॉस लेन। आठ क्रॉस लेन लगाई जाती है kho kho की कोर्ट में।
और जो पहली क्रॉस लेन है, ठीक है, पोस्ट लाइन से लेकर जो पहली क्रॉस लेन है, इसका डिस्टेंस होता है 2.55 मीटर, ठीक है। और उसके बाद जो भी क्रॉस लेन है इनका डिस्टेंस होता है 2.30 मीटर, ठीक है। उसके अलावा इसके सेंटर में पोस्ट से दूसरे पोस्ट तक होती है एक लेन जिसको बोलते हैं सेंटर लेन, ठीक है। और इसका डिस्टेंस कितना होता है पोस्ट से दूसरे पोस्ट तक, ठीक है, पोस्ट टू पोस्ट डिस्टेंस कितना होता है कोर्ट का, वो होता है 24 मीटर, ठीक है। और इस तरह से फिर सेंटर लेन कितने की हो गई, ये 24 मीटर इसकी लेंथ हो गई और यहाँ पर 30 मीटर इसकी विड्थ हो गई, ठीक है। फिर इस तरह से देखिए कोर्ट में जहाँ पर दोनों ही लेन इंटरसेक्ट हो रही है वहां पर बन गए हमारे सिटिंग ब्लॉक्स, जहां पर क्या है खिलाड़ी बैठते हैं, इनको चेजर ब्लॉक भी बोला जाता है। ये कितने के होते हैं, ये होते हैं पैंतीस बाय तीस सेंटीमीटर के, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक पैंतीस और यहाँ से यहाँ तक इनका डिस्टेंस कितना हो गया थर्टी सेंटीमीटर। फिर उसके बाद देखिए 1.5 मीटर के डिस्टेंस पर इस तरह से चारों तरफ लाइन लगाई जाती है जिसको बोलते हैं लॉबी, ठीक है। ये होती है 1.5 मीटर की और लॉबी के अंदर होते हैं एंट्री जोन, ठीक है। यहाँ पर पोल लाइन से लेकर तीसरी जो क्रॉस लेन होती है वहां तक इनका डिस्टेंस होता है। लॉबी के बाहर होता है इनके बीच में स्कोरर टेबल और उसके राइट साइड में सब्स्टिट्यूशन जोन होता है वन बाय वन मीटर का। उसके बाद देखिए जो पोस्ट होते हैं वो होते हैं 120 से 125 सेंटीमीटर ग्राउंड से ऊपर इनकी हाइट होती है। और इसका जो डायमीटर होता है, पोस्ट का डायमीटर कितना होता है, वो होता है 9 सेंटीमीटर से 10 सेंटीमीटर। और kho kho के ग्राउंड की जितनी लाइनें लगाई जाती है मार्किंग लाइंस, इनकी जो विड्थ होती है वो होती है 2 सेंटीमीटर से 4 सेंटीमीटर के बीच में। इसके अलावा कोर्ट में होते हैं यहाँ पर टीम ब्लॉक्स। यहाँ पर देखिए कोचेज और मैनेजर के लिए और टीम्स मेंबर के लिए यहाँ पर बैठने के लिए ब्लॉक्स बनाए जाते हैं। फिर है kho kho के कुछ बेसिक रूल्स के बारे में हम देख लेते हैं। अब सबसे पहले देखिए कितने प्लेयर होते हैं kho kho की टीम के अंदर। उसमें होते हैं बारह खिलाड़ी, ठीक है। एक टीम में बारह खिलाड़ी होते हैं जिसमें नौ खिलाड़ी मैदान में खेलते हैं, ठीक है। और खिलाड़ियों की जर्सी के नंबर एक से बारह तक होने चाहिए और इन नंबरों का आकार सामने की तरफ से होना चाहिए दस बाई टू सेंटीमीटर का और पीठ की तरफ से होना चाहिए बीस बाई टू सेंटीमीटर चौड़े नंबर लगे होने चाहिए। सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। अब सब्स्टिट्यूशन के अंदर देखिए जो चेजिंग टीम का खिलाड़ी है वो मैच के दौरान यहाँ पर ऑफिशियल को बताकर बदला जा सकता है और रनिंग टीम के जो खिलाड़ी होते हैं उनको इनिंग शुरू होने से पहले या इनिंग के बाद बदला जा सकता है। फिर kho kho के अंदर देखिए टेम्परेरी सब्स्टिट्यूशन। टेम्परेरी सब्स्टिट्यूशन के अंदर देखिए क्या होता है, जब किसी खिलाड़ी को यहाँ चोट लग जाती है, यानी जो चेजिंग ब्लॉक में खिलाड़ी बैठे होते हैं अगर उनमें से किसी को चोट लग जाती है तब यहाँ पर एम्पायर को बताकर उस खिलाड़ी को दो मिनट के लिए मैदान से बाहर बुलाया जाता है और उसकी जगह पर दूसरे खिलाड़ी को बिठाया जाता है।
और फिर दो मिनट के बाद फिर उसी खिलाड़ी को वापस बिठा दिया जाता है वहाँ पर, इसको बोलते हैं टेम्परेरी सब्स्टिट्यूशन, ठीक। और kho kho के मैच की कितनी ड्यूरेशन होती है, कितने मिनट का मैच होता है, तो ये मैच होता है दो इनिंग्स के अंदर। इसमें जो पहली इनिंग होती है वो होती है नौ तीन नौ की, ठीक है, नौ मिनट का खेल, तीन मिनट का ब्रेक और फिर नौ मिनट का खेल। और फिर उसके बाद होता है छह मिनट का इंटरवल टाइम दिया जाता है। और जो दूसरी इनिंग होती है फिर से यहाँ पर नौ मिनट का खेल, तीन मिनट का ब्रेक और नौ मिनट का खेल होता है। तो यहाँ पर इस तरह से दो इनिंग में खेल होता है। यहाँ पर अगर टाई हो जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर फिर से टॉस किया जाता है और फिर पाँच मिनट के ब्रेक के बाद नौ तीन नौ की फिर से एक इनिंग कराई जाती है। और फिर अगर यहाँ पर भी कोई रिजल्ट नहीं निकलता, दोनों टीमें बराबर हो जाती हैं, तब यहाँ पर सडन डेथ का नियम लगाया जाता है। उसमें क्या होता है कि फिर से एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है नौ तीन नौ का। और फिर जो ये एक्स्ट्रा टाइम दिया गया है उसमें ये देखा जाता है कि उनका जो पहला खिलाड़ी है वो कब आउट हुआ, यानी कि किस समय पर आउट हुआ, उस टाइम को यहाँ पर नोट किया जाता है। और अगर टीम का पहला खिलाड़ी दूसरी टीम के खिलाड़ी से जल्दी आउट हो जाता है तब वो टीम यहाँ पर हार जाती है। फिर है मैच की शुरुआत कैसे होती है। मैच की शुरुआत होती है टॉस से, ठीक है। ये और जो भी टॉस जीत जाएगा वो इमीडिएटली अपनी बाजू उठाएगा और ठीक है अपनी दूसरे हाथ की इंडेक्स फिंगर से वो इंडिकेट करेगा या तो सेंटर लेन की तरफ को या फिर साइड लेन की तरफ को, ठीक है, ठीक है। और इस तरह से वो डिसाइड करेगा उन्हें चेज करना है या फिर डिफेंड करना है। और इस तरह से यहाँ पर चूज हो जाता है कि कौन सी टीम चेज करेगी और कौन सी टीम डिफेंस करेगी, ठीक है। टीम यहाँ चेज करेगी जिसको चेजर बोला जाएगा, ठीक है, अटैकिंग टीम भी उन्हें बोला जाता है, जो कि यहाँ पर चेजिंग ब्लॉक में बैठेगी, ठीक है। और जो दूसरी टीम है वो यहाँ पर दौड़ेगी, उन्हें डिफेंडिंग टीम भी बोला जाता है, ठीक है। और इस तरह से जो रनर होते हैं, जो डिफेंडिंग टीम होती है वो तीन तीन के सेट में दौड़ेगी। और और जो सिटिंग ब्लॉक है इनमें आठ प्लेयर बैठेंगे और एक प्लेयर यहाँ फ्री जोन एरिया के पास में खड़ा रहेगा। जैसे ही खेल शुरू हो जाता है वो खिलाड़ी उन रनर को पकड़ने के लिए यहाँ पर दौड़ेगा। कि अब हम सिंपल सा देख लेते हैं कि ये खेल कैसे खेला जाता है। अब सबसे पहले देखिए जो आठ खिलाड़ी होते हैं, चेजर होते हैं, वो इन सिटिंग ब्लॉक में कुछ इस तरह से बैठते हैं, ठीक है। एक इस तरफ को मुंह करके बैठेगा और दूसरा दूसरी तरफ को, ठीक है। और इस तरह से आठ खिलाड़ी यहाँ पर बैठे होते हैं और एक और एक खिलाड़ी यहाँ पकड़ने के लिए खड़ा रहेगा। अब देखिए ये खेल कैसे चलता है। डिफेंडिंग टीम के तीन खिलाड़ी यहाँ पर दौड़ेंगे और एक खिलाड़ी जो उन्हें पकड़ेगा और अपने साथी को खो देते हुए वो पकड़ेगा, ठीक है। और अगर यहाँ पर अटैकर सक्सेसफुली बिना कोई फॉल किए अपने दौड़ने वाले खिलाड़ी को पकड़ता है तब उसे यहाँ पर आउट दिया जाएगा रेफरी के द्वारा एक विसल बजाकर। यहाँ पर जो दौड़ने वाला खिलाड़ी है वो यहाँ इस सेंटर लेन को इस तरह से क्रॉस कर सकता है, ठीक है, कहीं पे भी वो दौड़ सकता है, उसके लिए यहाँ दौड़ने के लिए कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन जो पकड़ने वाला खिलाड़ी है वो इस सेंटर लेन को क्रॉस करके दूसरे हाफ में नहीं जा सकता है। और ना तो चेजर यहाँ पर रनर को पकड़ते हुए अपनी डायरेक्शन चेंज कर सकता है। एक बार उसने अपनी डायरेक्शन ले ली तो उसे उसी डायरेक्शन में दौड़ना पड़ता है, ठीक है।
और अगर बीच में अपनी डायरेक्शन चेंज कर देता है तब वहाँ पर उसे फॉल दिया जाएगा और बैक खो मिल जाएगी। अब मान लीजिए यहाँ पर एक कोई खिलाड़ी इस खिलाड़ी का पीछा कर रहा है, ठीक है, और ये रनर यहाँ पर या तो इस तरफ को मुड़ जाता है या फिर वो इस तरफ को निकल जाता है, लेकिन ये खिलाड़ी यहाँ पर इधर को नहीं मुड़ सकता, ना ही वो इस तरफ को जा सकता है। अब उसके पास और क्या ऑप्शन रह जाते हैं, या तो फिर वो दौड़कर इस पोल लाइन को क्रॉस कर ले, ठीक है, और फिर वो यहाँ से अपनी डायरेक्शन चेंज कर सकता है। और जो अटैकर है वो अपनी डायरेक्शन यहाँ सिंपली पोल को किक करके नहीं चेंज कर सकता है, अगर वो ऐसा करता है तब यहाँ पर फॉल हो जाएगा। या तो वो घूमकर इस तरह से दूसरे हाफ में जा सकता है या फिर वो अपने किसी साथी को यहाँ पर खो दे सकता है, ठीक है। और खो देने के लिए उसे ऊंची आवाज में खो शब्द बोलना पड़ता है और हाथ से टच करना और खो शब्द बोलने का काम जो है वो एक साथ होना चाहिए और खो की जगह वो कोई दूसरा शब्द नहीं बोल सकता, अदरवाइज वो फॉल हो जाएगा। कि यहाँ पर एक और चीज ध्यान रखना कि एक्टिव चेजर होता है वो अगर यहाँ बैठे हुए खिलाड़ी को टच कर लेता है और खो नहीं बोलता है, ठीक है, तब यहाँ पर कोई फॉल नहीं होगा, एक्सेप्ट पोल के पास में जो खिलाड़ी होते हैं उनको छोड़कर, ठीक है। यहाँ पर अगर वो खिलाड़ी को टच कर लेता है तब उसे खो देनी ही पड़ती है, ठीक है। और दूसरा इसमें क्या है, और खिलाड़ी खो बोल देता है और टच नहीं करता है तब वो फॉल माना जाएगा, ठीक है। और जब तक बैठे हुए चेजर को खो नहीं दी जाती तब तक वो अपनी जगह से नहीं उठ सकते हैं। जैसे उन्हें खो मिल जाती है तो यहाँ पर जो एक्टिव चेजर है वो उनके स्थान पर बैठ जाएगा और फिर जो बैठे हुए खिलाड़ी है वो यहाँ पर एक्टिव चेजर बन जाएगा, यानी कि वो यहाँ पर अब पकड़ना शुरू कर देगा, ठीक है। यहाँ पर उठते समय खिलाड़ी कोई डायरेक्शन ले लेता है पहले तो उसे उसी डायरेक्शन में दौड़ना होता है। अब, अब मान लीजिए इस खिलाड़ी को यहाँ खो मिल गई है और अब अगर यहाँ पर ये खिलाड़ी पहले से अगर थोड़ा इस तरफ को मुड़ा हुआ है तब उसे इसी तरफ को दौड़ना पड़ेगा, ठीक है। पहले से अगर थोड़ा सा इस तरफ को उसकी शोल्डर लाइन मुड़ी हुई थी तब उसे इस तरफ को ही दौड़ना होता है। और इस खिलाड़ी को खो मिलने के बाद अगर वो बिल्कुल सीधा सीधा आगे की तरफ को इस क्रॉस लेन के साथ में चलता है तब यहाँ पर उसे फॉल नहीं दिया जाएगा, फिर वो बाद में अपनी डायरेक्शन चूज कर सकता है जिस तरफ को भी खिलाड़ी दौड़ रहा हो उसे देखकर।
और यहाँ फ्री जोन एरिया के अंदर जो पकड़ने वाला खिलाड़ी होता है उसके लिए डायरेक्शन की कोई भी रूल यहाँ पर अप्लाई नहीं होते हैं, यानी कि वो इस फ्री जोन एरिया के अंदर रनर को पकड़ने के लिए किसी भी डायरेक्शन में मुड़ सकता है।
फिर उसके बाद देखिए अटैकर का जो फ्रंट फुट है, ठीक है, आगे वाला पाँव है, जरूरी नहीं कि वो यहाँ पर क्रॉस लेन को टच कर रहा हो, ठीक है, ठीक है। और दूसरा इसमें देखिए कि अटैकर जो है वो क्रॉस लेन पर भी हो सकता है जिस समय पर वो खो दे रहा हो, ठीक है। और अटैकर का कम से कम एक पाँव यहाँ क्रॉस लेन पर होना चाहिए, भले ही उसकी बाकी की बॉडी जो है वो आगे निकल गई हो, भी वो यहाँ पर खो दे सकता है। फिर उसके बाद देखिए kho kho में और कौन से फॉल होते हैं। जो अटैकर है, ठीक है, वो यहाँ पर जो बैठे हुए खिलाड़ी होते हैं, चेजर होते हैं, उनके ऊपर यहाँ रेस्ट या सपोर्ट करके नहीं बैठ सकते हैं।
ठीक है, जो सिटिंग ब्लॉक में बैठे हुए खिलाड़ी होते हैं, चेजर होते हैं, वो यहाँ पर अपनी बाजू को एक्सटेंड नहीं कर सकते खो लेने के लिए, ना ही अपने पाँव को या बॉडी के किसी भी पार्ट को यहाँ मोड़ सकते हैं, टिल्ट कर सकते हैं यहाँ पर खो लेने के लिए, ठीक है। अगर ऐसे में यहाँ अटैकर को खो नहीं देनी चाहिए, अगर वो ऐसा करता है फिर भी वो खो देता है इस तरह से, तब वो यहाँ पर फॉल हो जाता है। और जो डिफेंडर होते हैं या भागनर होते हैं, यहाँ बैठे हुए खिलाड़ी को टच नहीं कर सकते हैं। अगर वो ऐसा करते हैं तब उन्हें एक बार तो वार्निंग दी जाती है, ठीक है, बोलकर उन्हें वार्निंग दी जाएगी। अगर वो अपनी गलती को यहाँ पर रिपीट करते हैं तब तब वो रेफरी के द्वारा उसे यहाँ पर आउट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। देखिए, जो डिफेंडर होते हैं, भागने वाले जो खिलाड़ी होते हैं, वो अगर बैठे हुए खिलाड़ी को धक्का देते हैं, पकड़ते हैं या खींचते हैं, उन्हें हिट करते हैं, तब वो यहाँ पर डिफेंडर का मिसबिहेवियर माना जाएगा और उन्हें यहाँ पर वार्निंग दी जाएगी। अगर वो ऐसा रिपीट करते हैं तब उन्हें यहाँ पर आउट दे दिया जाएगा, ठीक है। और अगर अटैकर के द्वारा भी यहाँ पर कोई भी रूल का वायलेशन होता है या फिर वो धक्का दे देता है डिफेंडर को, यहाँ पर फील्ड के बाहर धक्का दे देता है, तो यहाँ डिफेंडर को आउट नहीं दिया जाएगा, ठीक है। और अगर यहाँ पर अटैकर या चेजर के द्वारा कोई इस तरह का फॉल दिया जाता है जिससे उन्हें किसी तरह का कोई भी एडवांटेज नहीं मिलता है, तब उस फॉल को यहाँ पर नहीं माना जाएगा और उस फॉल को इग्नोर कर दिया जाएगा, ठीक है। फिर है उसके बाद थर्ड प्लेयर आउट, ठीक है। इसमें क्या होता है, अगर एक बैच के तीन खिलाड़ी आउट होने के बाद, यानी कि जब तीसरा खिलाड़ी आउट होता है, तब यहाँ पर एक्टिव चेजर को एक खो देना जरूरी होता है नए बैच के खिलाड़ी को पकड़ने के लिए। फिर है लेट एंट्री आउट, ठीक है। इसमें क्या होता है, जब किसी बैच का तीसरा खिलाड़ी आउट हो जाता है, ठीक है, तब बिना कोई समय गवाए अगले बैच के जो तीन खिलाड़ी हैं उनको अंदर आना पड़ता है। और अगर इन तीनों खिलाड़ियों में से कोई दो खिलाड़ी भी या तीनों ही खिलाड़ी या एक खिलाड़ी भी अंदर नहीं आता है, ठीक है, और यहाँ चेजिंग टीम के दो खो हो जाती हैं, तब यहाँ कोर्ट के अंदर जो खिलाड़ी नहीं आ पाया है उसको लेट एंट्री आउट दिया जाता है। फिर है बैक खो, ठीक है। अब बैक खो के अंदर क्या होता है, जब जब भी यहाँ कोई फॉल होता है एक्टिव चेजर के द्वारा, तब यहाँ एक्टिव रनर के विपरीत डायरेक्शन में यहाँ पर खो दी जाती है। अब बैक खो के लिए क्या होता है, रेफरी यहाँ पर शॉर्ट विसल बजाएगा कंटिन्यूसली और यहाँ अटैकर को इंडिकेट करेगा कि वो उसे अपोजिट डायरेक्शन में दौड़ना है जिस डायरेक्शन में वो पहले दौड़ रहा था, ठीक है। अब मान लीजिए रनर यहाँ पर इस डायरेक्शन में दौड़ रहा है, ठीक है, और चेजर इसे चेज कर रहा है और यहाँ पर वो कोई फॉल कर देता है, तब यहाँ पर फ्री अंपायर यहाँ कंटिन्यूसली शॉर्ट विसल बजाता रहेगा और इंडिकेट करेगा उसे दूसरी डायरेक्शन में जाने के लिए, ठीक है। और विसल तब तक बजती रहेगी जब तक ये खिलाड़ी दूसरी डायरेक्शन में नहीं मुड़ जाता है।
लेकिन यहाँ पर अगर बिसल बजने के बाद भी ये खिलाड़ी इस खिलाड़ी को पकड़ लेता है, तब यहाँ पर इस खिलाड़ी को आउट नहीं दिया जाएगा।
उसके अलावा और क्या penalties दी जाती है kho kho के अंदर? इसमें देखिए, एक तो वर्बल वार्निंग दी जाएगी, ठीक है, येलो कार्ड दिखाया जाता है और रेड कार्ड दिखाया जाता है। अब वर्बल वार्निंग में देखिए, अगर कोई माइनर ऑफेंस हो जाता है, जैसे कोई आर्गूमेंट हो जाती है, ठीक है, ओपोनेंट के साथ में या स्पेक्टेटर के साथ में या फिर किसी दूसरे ऑफिशियल के साथ में, तब इस तरह के ऑफेंस के लिए यहाँ पर वर्बल वार्निंग दी जाती है, बोलकर वार्निंग दी जाती है, ठीक है। और अगर कोई खिलाड़ी अपनी गलतियों को रिपीट करता है तब यहाँ पर येलो कार्ड के द्वारा वार्निंग दी जाती है। और रेड कार्ड कब दिखाया जाता है? जब खेल में कोई सीरियस ऑफेंस हो जाता है, ठीक है, तब यहाँ पर उस खिलाड़ी को उस मैच से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। फिर उसके बाद है ऑफिशियल, ठीक है, इसमें कौन-कौन से ऑफिशियल होते हैं? एक इसमें रेफरी होता है, ठीक है, दो अंपायर होते हैं, एक टाइम कीपर और दो स्कोरर इसमें होते हैं। अब जो रेफरी होता है इसकी ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है मैच को स्मूथली कंडक्ट करने के लिए, ठीक है, और बाकी के ये ऑफिशियल इसकी हेल्प करेंगे, ठीक है। और इस, फिर उसके बाद है अंपायर, ठीक है, दो अंपायर होते हैं, ये दोनों ही आपस में एक दूसरे की हेल्प करके ये डिसीजन दे सकते हैं, ठीक है। अंपायर्स भी यहाँ पर फॉल्ट डिक्लेयर कर सकते हैं, ठीक है, और अगर कोई अटैकर रूल को फॉलो नहीं कर रहा है तो उसे रूल फॉलो करने के लिए इंस्ट्रक्शन भी दे सकता है। फिर है टाइम कीपर, ठीक है, टाइम कीपर के पास टाइम से रिलेटेड सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ठीक है। स्कोरर, दो स्कोरर होते हैं। फर्स्ट स्कोरर का क्या काम होता है? इसका काम होता है खिलाड़ियों के नाम और टी शर्ट नंबर को चेक करना और उनको नोट डाउन करना, उनका रिकॉर्ड रखना, ठीक है। और, और इसके अलावा दोनों ही टीम के प्लेयर्स की परफॉर्मेंस का रिकॉर्ड रखना, फाइनल रिजल्ट बनाना, ठीक है, और स्कोर शीट पर सभी ऑफिशियल के साइन करवाकर फिर ये स्कोर शीट को रेफरी को ये दे देता है। ये काम होता है फर्स्ट स्कोरर का, ठीक है। सेकंड स्कोरर, ठीक है, इसका काम होता है डिफेंडर्स का रिकॉर्ड रखना। ये देखता है कि कौन डिफेंडर आउट हुआ है और किसके द्वारा ये आउट हुआ है, ठीक है। इसका एक और काम होता है कि सब्स्टिट्यूशन प्रोसेस का भी रिकॉर्ड रखना होता है इसका काम। तो ये था वीडियो, आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा और चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपके लिए सारे रूल्स रेगुलेशन पे वीडियो लेके आने वाली हूँ। आप अपडेट के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आप तक मेरी सारी नई वीडियो की अपडेट पहुंचती रहे।